हेलो एवरिवन वेलकम आ यूटूब चैनल आज हम बात करने वाले पेंटोशीट टेबलेट के बारे में जिसको की सन फार्मसुटिकल कंपनी मेनफेक्चरिंग करती है अगर हम इसके कंपोजिशन के बारे में बात करतो इसमें पेंटापरजोल 40 मिलिग्राम दिया होता है जो की हमें टोप 40, नूपेंटा, पी एच आप 40, जी पेंट 40 ये इसके कुछ पॉपल ब्रांड से इन नाम से भी यह टेबलेट हमें मिल जाती है अगर हम इसके मारपी के बारे में बात करतो एचो पैसेट रूपए इसके मारपी होता है और पंदा टेबलेट की यह स्ट्रिप पाती है अब सबसे पहले हम पेंटोशिड 40 टेबलेट के फाइदों के बारे में बात कर लेते हैं बात करतो इस टेबलेट को प्योग GERD जैसी समस्चा को ठीक करने के लिए यूज में लिया जाता है GERD यानि की गेस्ट्रोग इसोफेगल रिफलेक्स डिजीज यह एक पा टेबलेट कहते हैं तब भी डोक्टर के द्वारा यह टेबलेट दी जाती है और पेशेंट को भहुत अच्छा फाइदा मिलता है और बात करतो इस टेबलेट को प्योग GERD जो लिंगर एसलन सिंड्रोम नाम की बिमारी को ठीक करने के लिए भी यूज मिलिया जाता है यह एक ऐसी समस्य है जिसमें की अगना से यह छोटे आत की उपर की तरफ एक यह एक शादिक टिमर हो जाते हैं और यह टिमर अत्यदिक मातरा में गैस्टिन हर्मोन का निर्मान करते हैं जिसके कान पेट में भहुत अधिक मातरा में एशिड बनता है जिसके कान पेट में छाले और दस्त लगने की समस्या हो जाती है तो जो लिंगर एसलन सिंड्रोम नाम की बिमारी को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर के दौरा यह टेबलेट दी जाती है और पेशेंट को बहुत यह अच्छा राम मिलता है और बात करतो इस टेबलेट को प्योग एसलन और पेट में अलसर होने की समस्या को ठीक करने के लिए भी इस टेबलेट का यूज किया जाता है तो फ्रेंड्स यह इस टेबलेट के फाइदों के बारें जनकारी थी अब हम इस टेबलेट के नुक्षान के बारें बात कर लेते हैं जब आप इस टेबलेट को लेते हैं तो क्या क्या नुक्षान आपको देखने को मिल सकते हैं साइड़ फेक्स के बारें बात कर तो चकर का आना, सिर में धर्द का होना, जी मिचलाना या उटी का आना, पेट में धर्द का होना, दस्त का लगना ये कुछ side effects हैं जो आपको देखनों को मिल सकते हैं अगर आपको ये इसके लावा कोई और side effects देखनों को मिले तो तुरूंत आप इस tablet को बंद कीजिए और अपने डोक्टर किसला लीजिए ताकि फर्दर treatment आपको दिया जासके अब हम बात कर लेते हैं इस tablet को लेते समय आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए अगर आप pregnant मैला है तो आप इस tablet को ले सकती हैं अगर आप breast feeding मैला है तो आप इस tablet को लेने से पहले आपने डोक्टर किसला जरूर ले और बात कर तो अगर आपको गुर्दे से जुड़ी कोई समस्य है तो आप इस टेबलेट का यूज कर सकते हैं अगर आपको लिवर से जुड़ी कोई समस्य है तब आप इस टेबलेट को लेने से पहले आपने डोक्टर की सला जरूर ले अगर आपको हरदे से जुड़ी कोई समझ से है, तब भी आप इस टैबलेट का यूज कर सकते हैं, यह कुछ बाते थी जो आपको ध्यान में रखनी है, अब वीडियो के लाश्ट में हम इस टैबलेट की डोज के बारें बात कर लेते हैं, डोज के बारें बात कर तो जैसा कि म तो मैं आपको बता देता हूँ, इस टैबलेट को आपने लेते समय तोड़ना और कुचलना नहीं है, इस टैबलेट को आपने सिधा ही निगल जाना है, और इस टैबलेट को आपने खाली पेट लेना चाहिए, अगर आप इस टैबलेट को खाली पेट लेते हैं, तो आपको ज और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना थेंक्यू